रास्तान के स्त्रोई जिले का एक किसान आज अनारे खेतिकार लाग रोपे की कमाई कर रहे स्त्रोई जिले के सिवगन तैसिल के रुकाडा गाव करेंने वाले किसान स्त्रोण सिंग देवडा स्तिरोई जुलेक रन्यवाल किसान स्त्रवन सिंग ने रेडिमेट कप्रों का स्वरूम बंद कर बागो निकेती में आताज मया और आज उनकी अनार्क डिमान विदेश तक पहुच गई पिछले दो साल अपने दुबई हुआ है और से पहले अम लोग ने बागना देश के लिए इसको एक्सपोर्ट किया अपने पूरा जो गोबर वगेरा या किसी भी टाइब का जो देशी खाद बनाते हैं वह आप इसमें ट्रैक्टर से देश सकते हैं इसके पीछे दो तरीके क और बार की तरफ पिछे की तरफ पोदे की जड़ों के आसपासी जी या ड्रिप की लाइन के आसपास वो गीरता जाएगा जिससे क्या है पूरे उसके खाद की अच्छी सी पूर्ती है स्तरोई सहर से पाली रोड पार 37 किलमेटर चलने पर एक कसबा आता है सिवगंज और कसबे के रुखाडा गाओ में स्रवन सिंग के दो पार माउस है लेकिन इलाके में इसे नाम के दो तीन और लोग भी है लेकिन उने लोग बगीचे वाले स्रवन सिंग के नाम से पुकारत किसान स्रवन सिंग ने रेडिमेंट कपड़ों का सुरूम बंदगर बागोनी खेती में आता आज मैं और अब उनके फार माउस में सिंदोरी अनार की पैकिंग होती है ट्रक में लोडिंग होती है और दूबाई एक्सपोर्ट के लिए और तक आउचाय जाते है किसान स्रव सिंग ने खेत में अच्ची मेनद की और नए प्रयोग किये उनके बगीची मोने वाले फ़लों के स्वात देशी नहीं बलकी विदेश में पसंद किया जा रहे है उनके फल बामदेश पहुच रहे है लेकिन वक्त पर पैमेंट ने मिलने के वैसे वह एक्सपोर्ट रोग द अउजा 13 पहली बार सिंदुरी अनकर के ओधे एरोपे थे और इन पोदों से 2015 में प्रतियकर से 15 किलोतों का उत्पाद मिलना सुरू हुआ जिसे 50 रुपर किलों के साब से फार्माउस परी बेश दिया गया सिंदुरी अनकर छिलका साइनिंग करते है और अनार के अंदार सालार इंकम और तन करीब 20 से 25 लाग रुपर रहती है